तो फाइनली ढूंढ लिया आपने, हाँ मुझे उम्मीद थी ढूंढ लोगे। तो आज की वीडियो में डिस्कस करेंगे class 12th math chapter 6 के इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस। मेरा नाम है विजय, आप देख रहे हैं CCL classes. तो चलिए शुरू करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। तो हमने चैप्टर 6 के एमसीक्यूज की वीडियो तो अपलोड कर दी है। अब इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है यानी कि जो 2 मार्क्स या 4 मार्क्स के आते हैं। तो हमारे पास यहाँ पे आज 4 क्वेश्चन है इंपॉर्टेंट। तो पहला क्वेश्चन है, find the interval in which the function f x is equal to x की cube minus six x square plus nine x plus fifteen is strictly decreasing. तो हमें वो इंटरवल बताना है जिसमें फंक्शन क्या हो, स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग हो। तो सबसे पहला स्टेप क्या होगा, एफ डैश एक्स यानी कि फंक्शन का डेरिवेटिव। तो एक्स की क्यूब का derivative three x square minus six x square का derivative twelve x plus nine x का डेरिवेटिव नाइन। उसके बाद हम क्या करेंगे, एफ डैश एक्स को जीरो के इक्वल रखेंगे, तो यानी कि three x square minus twelve x plus nine is equal to zero. अब प्रोडक्ट तो 27 आना चाहिए और सम 12 यानी कि 9 और 3, तो यानी कि three x square minus three x minus nine x plus nine is equal to zero. तो थ्री एक्स कॉमन यानी कि x minus one minus nine common, तो x minus one is equal to zero. तो यहाँ से एक्स माइनस वन और थ्री एक्स माइनस नाइन, अगर दोनों, दोनों को जीरो के इक्वल कंपेयर करेंगे तो देखो थ्री एक्स माइनस नाइन अगर जीरो है तो थ्री एक्स बराबर होगा नाइन के और एक्स बराबर होगा थ्री के, या फिर अगर एक्स माइनस वन बराबर है जीरो तो एक्स बराबर होगा वन के। तो हमारे पास क्रिटिकल पॉइंट्स आ गए 1 और 3। ये अगर हमारे पास लेट से नंबर लाइन है, यहाँ पे नाइन, नाइन नहीं थ्री सॉरी, तो यहाँ पे थ्री, यहाँ पे वन। तो अब हमें चेक करनी है वैल्यू किसकी, एफ डैश एक्स की। स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग फंक्शन कब होता है, जब f dash x less than zero हो, क्या हो, जीरो से कम। तो अगर हम इंटरवल ले देखो 1 से 3 के बीच में लेते हैं, लेट से 2 ले लेते हैं वैल्यू, तो यहाँ पे एफ डैश एक्स क्या है, यहाँ पे ये सेम है एक्स माइनस वन और थ्री एक्स माइनस नाइन। अगर मैं 2 रखूं तो 2 में से 1 गया माइनस वन, और यहाँ पे तीन दूनी छः माइनस नौ प्लस छः यानी कि माइनस थ्री। तो ओवरऑल क्या आया, पॉजिटिव, लेकिन हमें चाहिए क्या, नेगेटिव। तो यानी कि 1 और 3 के बीच का इंटरवल तो नहीं आएगा। अब लेट से अगर हम 0 रखें, अगर 0 रखेंगे तो ये क्या जाएगा, नेगेटिव, और ये क्या आएगा, नेगेटिव। तो ये भी क्या है हमारे पास, पॉजिटिव, तो ये भी नहीं हो सकता। अब थ्री से बड़ी वैल्यू रखते हैं, लेट से अगर मैं फोर रख लेता हूँ तो चार में से एक गया तीन, चार तीन बारह में से नौ गया, नौ और तीन बारह, यानी कि पॉजिटिव आ गया। तो हमारे पास इंटरवल क्या आएगा, थ्री से लेकर इनफाइनाइट तक। इनफाइनाइट में तो ओपन इंटरवल आएगा, ठीक है। अब क्या थ्री भी रख सकते हैं, तो अगर हम थ्री रखें तो थ्री में से एक गया टू, और यहाँ पे थ्री टू जा सिक्स, सिक्स में से नाइन गया, थ्री थ्री जा नाइन, नाइन में से नाइन गया जीरो। लेकिन डेरिवेटिव क्या होना चाहिए, जीरो से कम, तो यानी कि हम थ्री नहीं ले सकते, तो ओपन इंटरवल आएगा। ये दोबारा समझ लो आप, इंटरवल क्या आ गया, ओपन इंटरवल थ्री से ओपन इंटरवल इनफाइनाइट तक। देखो अगर मैं थ्री रखूंगा तो ये तो टू आ गया और ये कितना आ गया zero, zero into two zero. लेकिन हमारे पास जो एफ डैश एक्स है वो जीरो से क्या होना चाहिए, लेस होना चाहिए। तो इसीलिए हमारे पास इंटरवल क्या आएगा, ओपन इंटरवल थ्री से लेके इनफाइनाइट तक। अब सेम इसी तरह से है सेकंड क्वेश्चन भी। हमारे पास एक फंक्शन गिवन है f x is equal to five x की cube minus fifteen x square minus one twenty x plus three. हमें स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग का इंटरवल बताना है कि किस इंटरवल में फंक्शन स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग होगा। तो सबसे पहले एफ डैश एक्स पाँच तीय पंद्रह एक्स स्क्वायर माइनस पंद्रह दूनी तीस एक्स माइनस एक सौ बीस। Second step f dash x को जीरो के इक्वल रखेंगे, तो यानी कि पंद्रह एक्स स्क्वायर माइनस तीस एक्स माइनस एक सौ बीस is equal to zero. पंद्रह से कट कर सकते हैं, यानी कि x square minus two x minus eight is equal to zero. तो चार और दो आ जाएगा I think, yes, x square minus four x plus two x minus eight is equal to zero. क्यों? क्योंकि देखो हमें प्रोडक्ट चाहिए माइनस एट और सम चाहिए माइनस टू, तो माइनस फोर और माइनस टू का आ जाएगा। अब यहाँ से x common x minus four, यहाँ से plus two common x minus four is equal to zero, तो x minus four x plus two is equal to zero. तो कंपेयर करेंगे तो x minus four is equal to zero या फिर x plus two is equal to zero. तो यहाँ से एक्स आ गया फोर, यहाँ से एक्स आ गया माइनस टू, तो क्रिटिकल पॉइंट्स आ गए माइनस टू और फोर। अब हमें एफ डैश एक्स चेक करना है कि उसका साइन क्या आएगा इनके बीच में। अगर हम इनके बीच में रखते हैं, लेट्स से पहले जीरो रख लेते हैं एक बार, तो अगर जीरो रखेंगे यहाँ पे x माइनस फोर और x प्लस टू में, तो ये नेगेटिव और इनटू में पॉजिटिव का टू यानी कि माइनस एट, तो नेगेटिव है यानी कि माइनस टू से फोर के बीच में क्या है, स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग। अब इंटरवल भी डिफाइन करते हैं इसको, तो माइनस टू टू फोर। अब क्लोज आएगा कि ओपन आएगा, तो देखो पहले फोर रख के देखते हैं, तो फोर में से फोर गया जीरो, लेकिन जीरो से क्या चाहिए, एफ डैश एक्स कम चाहिए, तो यानी कि ये तो ओपन आएगा। अब अगर माइनस टू रखे तो माइनस सिक्स और ये जीरो, तो यहाँ पे ये भी क्या आएगा, ओपन, क्योंकि अगर क्लोज रख देंगे तो एफ डैश एक्स क्या आ जाएगा, जीरो, तो वो स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग नहीं रहेगा फंक्शन। अब उसके बाद नेगेटिव वाली वैल्यू रखते हैं, यानी कि माइनस टू से लेफ्ट में लेट से माइनस थ्री रखते हैं, तो माइनस सेवन और माइनस थ्री प्लस टू यानी कि माइनस वन, तो ये माइनस इंटू माइनस प्लस, तो यानी कि ये वाला तो आएगा नहीं, ये ठीक है। अब फोर से ग्रेटर अगर हम रखें, लेट से अगर फाइव रखते हैं तो पाँच में से एक गया चार, पाँच में से चार गया एक, और पाँच और दो सात, ये भी पॉजिटिव। देखो यहाँ पे भी पॉजिटिव आ रहा है, यहाँ पे भी पॉजिटिव, तो इंटरवल क्या आया, ओपन इंटरवल माइनस टू से फोर। अब next question number third, find the equation of tangent. तो हमें इक्वेशन ऑफ टेंजेंट फाइंड करनी है of the to the curve x equals to a sine की cube t and y equals to a cos की cube t at the point t is equals to pi by four. तो पॉइंट्स हमें गिवन है और टी पॉइंट है पाई बाय फोर पे, तो हमें इक्वेशन बतानी है टेंजेंट की। तो टेंजेंट की इक्वेशन क्या होती है, y minus y one is equals to m bracket x minus x one. X one और वाई वन की वैल्यूज हमें गिवन है, क्या है, ए साइन की क्यूब टी और ए कोस की क्यूब टी। अब सबसे पहले तो स्लोप निकालते हैं। स्लोप क्या होगा, d y by d x at t equals to pi by four. तो सबसे पहले y का derivative with respect to t, तो a as it is, cos cube t का derivative three cos square t और कोस टी का minus sine t divide by a into sine की क्यूब टी का derivative three sine square t और साइन टी का cos t, cos square t और यहाँ पे कोस टी। तो सबसे पहले ए से ए कैंसल, इस साइन से इसकी एक पावर कैंसल, इस कोस से इसकी एक पावर कैंसल, थ्री से थ्री कैंसल, तो ये क्या आ गया minus cos t upon sine t यानी कि माइनस कोट टी।
और अगर टी फोर्टी फाइव है तो ये क्या आ गया माइनस वन, तो स्लोप तो आ गया माइनस वन। अब एक्स वन क्या है, ए साइन की क्यूब टी, टी क्या है फोर्टी फाइव, तो अगर वैल्यू रखेंगे तो a into one by root two की क्यूब यानी कि टू रूट टू, और ये a by two root two, ये भी सेम आएगा क्योंकि कोस फोर्टी फाइव पे क्या होता है वन बाई रूट टू और उसकी क्यूब। तो हमारे पास फाइनल इक्वेशन क्या आ गई, y minus a by two root two is equal to minus one bracket x minus a by two root two. अब y minus a by two root two is equal to minus one x minus a by two root two. अब अगर हम एलसीएम ले ले two root two y minus a is equal to यहाँ पे minus x into two root two और minus minus plus a, two root two से टू रूट टू कैंसिल हो जाएगा, तो x को इस तरफ ले आते हैं तो x यानी कि two root two x plus two root two y बराबर है टू ए, या फिर x प्लस वाई बराबर है two a upon two root two, यानी कि x plus y is equal to root two a divide by two. ये आ जाएगी फाइनल इक्वेशन। या फिर आप चाहो तो यहाँ तक भी रख सकते हो और फर्दर चाहो तो फर्दर भी सोल्व कर सकते हो। अब लास्ट क्वेश्चन है question number fourth, find the equation of the tangent, equation of tangent to the curve a y square बराबर है एक्स की cube at the point a m square and a m की क्यूब। तो इक्वेशन क्या होगी, y minus y one is equal to m bracket x minus x one. ये हमारे पास एक्स वन और ये गिवन है वाई वन, यानी कि पॉइंट्स है और ये कर्व है, तो इससे क्या निकालेंगे स्लोप। तो यानी कि अगर डेरिवेटिव करें ए तो कांस्टेंट, वाई स्क्वायर का डेरिवेटिव डिफ्रेंशिएट करेंगे विद रिस्पेक्ट टू एक्स, तो वाई स्क्वायर का derivative two y d y by d x is equal to x की क्यूब का डेरिवेटिव थ्री एक्स स्क्वायर, तो d y by d x क्या आ गया three x square divide by two a into y. तो d y by d x आ गया, इसको कहाँ पे रखेंगे। अब देखो हमें x और y की वैल्यू गिवन है पॉइंट्स की, एक्स वन वाई वन, तो वैल्यू पुट कर देते हैं, ठीक है। थ्री इंटू हमारे पास क्या है x का स्क्वायर, यानी कि a m square into a m square divide by two a, y कितना है ए एम की क्यूब, तो इस ए से और इस ए से ये दो ए कैंसिल, एम की पावर फोर और एम की पावर थ्री, यानी कि ये पूरा एम कैंसिल और यहाँ पे एम बच जाएगा। तो स्लोप कितना आ गया हमारे पास थ्री m by two. क्या है slope? Three m by two. Let's say slope को हम एम वन मान लेते हैं, चलो। तो स्लोप कितना आ गया? Three m by two. तो बस इक्वेशन में पुट करना है y माइनस ए एम की cube is equal to three m by two x minus a m square. अब आप चाहो तो इसको फर्दर सोल्व कर सकते हो या फिर यहाँ तक भी रख सकते हो। देखो हमने क्या किया, हमारे पास इक्वेशन ऑफ टेंजेंट गिवन थी ए वाई स्क्वायर बराबर एक्स की क्यूब और पॉइंट्स गिवन थे ए एम स्क्वायर और ए एम की क्यूब। तो हमें इक्वेशन बतानी थी टेंजेंट की। तो टेंजेंट की इक्वेशन क्या होती है? Y minus y one is equal to m bracket x minus x one. तो सबसे पहले इस कर्व से हमने क्या निकाला, स्लोप यानी कि d y by d x. तो d y by d x ये आया हमारे पास। यहाँ पे हमने x और y की वैल्यूज रखी, ये x की वैल्यू यानी कि पॉइंट की और ये y की। तो हमारे पास जो स्लोप है वो कितना आ गया, थ्री एम बाई टू। यहाँ पे m की जगह पे आप लिख सकते हो slope of tangent three m by two. तो हमने इक्वेशन में रखा तो हमारे पास इक्वेशन क्या आ गई, ये वाली। तो यहाँ पे एंड करते हैं। आई होप आपको क्लियर हो गया होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना और अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।